नमस्कार दोस्तों, Era Education Tutorials में आपका स्वागत है। आज हम फिर हाजिर हैं एक और वीडियो के साथ, weekly current affairs fourth week of November. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना वक्त ज़ाया करें। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय चुनाव आयोग ने पंजाब विधानसभा चुनाव में किस अभिनेता को स्टेट आइकन नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर है सोनू सूद। डॉक्टर एस करुणा राजू ने बताया कि सोनू सूद को स्टेट आइकन नियुक्त करने संबंधी पंजाब के मुख्य चुनाव आयोग को एक प्रस्ताव भेजा गया था, जिसको बाद में मंजूर कर लिया। पंजाब राज्य में सोनू सूद के साथ मिलकर लोगों में चुनाव प्रक्रिया संबंधी जागरूकता पैदा करने की बात कही गई है। सो, उनकी तरफ से कोरोना के दौरान किए गए कार्य को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा उनको SDG special humanitarian action award भी दिया जा चुका है। कोरोना के दौरान उन्होंने कई महान कार्य किए थे। प्र-, प्रवासी मजदूरों को उनको घर तक पहुंचाने के लिए उन्होंने काफ़ी मदद की थी। तो यह एक बड़ा कारण है उनको स्टेट आइकन नियुक्त करने का। हमारा अगला क्वेश्चन है, रीता फारिया किस देश की पहली मिस वर्ल्ड थी? तो इसका सही आंसर है भारत। मुंबई में जन्मी रीता फारिया ने आज ही के दिन 1966 में मिस वर्ल्ड का ताज अपने नाम किया था। ये खिताब हासिल करने वाली वह पहली एशियाई थी। मिस वर्ल्ड का ताज जीतने के बाद उन्होंने मेडिकल की शिक्षा पूरी की। उनकी शादी डेविड पॉवेल के साथ हुई, जो कि एक चिकित्सक हैं। रीता खुद भी एक चिकित्सक हैं। खिताब हासिल करने के बाद उन्होंने अपनी एमबीबीएस की पढ़ाई पूरी की थी। अगला सवाल है, हाल ही में बिहार के सीएम कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है नीतीश कुमार। जैसा कि आप सब जानते हैं, बहुत ही आम सवाल है ये, लेकिन इसके बारे में कुछ बातें हम आपको बताना चाहेंगे। नीतीश कुमार 16 नवंबर को सातवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। नीतीश कुमार देश के दूसरे ऐसे रा-, राजनेता हैं जिन्होंने सातवीं बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है। उनसे पहले प्रताप सिंह राणा सात बार गोवा के मु-, मुख्यमंत्री रह चुके हैं। पहली बार नीतीश कुमार 3 मार्च 2000 को बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। भाजपा के तारकिशोर प्रसाद व रेणु देवी ने उप मुख्यमंत्री की शपथ ली थी, जो कि पहली बार हुआ कि राज्य में दो उप, उप, उप मुख्यमंत्री चुने गए। बेतिया से जीतकर आई भाजपा विधायक रेणु देवी बिहार ने उप मुख्यमंत्री बनने वाली पहली महिला हैं। हालांकि राष्ट्रीय स्तर पर कई महिलाएं उप मुख्यमंत्री बन चुकी हैं, लेकिन बिहार में इससे पहले किसी महिला को यह सम्मान नहीं मिला है। बिहार में बड़ी संख्या में महिलाओं ने घर की देरी से निकलकर वोट किया तो राज्य की सरकार ने भी उन्हें उचित सम्मान दिया गया। हमारा अगला क्वेश्चन है आरसीईपी यानी कि रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप समझौते से भारत ने अपना नाम कब वापस लिया? तो इसका सही आंसर है नवंबर 2019 को। आरसीईपी क्या है तो इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। आरसीईपी पर चर्चा 8 वर्ष पहले शुरू की गई थी। इसमें आसियान के 10 देश, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों के संगठन, आसियान यानी कि दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों के संगठन, तो जो 10 देश थे उनका नाम है Vietnam, Malaysia, Indonesia, Sing-, Singapore, Brunei, Philippines, Thailand, Myanmar, Cambodia, Laos.
समेत चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड व दक्षिण कोरिया शामिल हैं। ग्लोबल जीडीपी और जनसंख्या दोनों में इन देशों की सम्मिलित हिस्सेदारी करीब एक तिहाई रही है। आरसीईपी समझौते से जुड़े मुद्दे पर कुल 31 दौर की चर्चा हुई और भारत में भारत इनमें से उनतीस वार्ताओं में शामिल रहा। आरसीईपी यानी दुनिया के सबसे बड़े ट्रेड समझौते पर 16 नवंबर 2020 को समझौता हो चुका है। हालांकि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2019 नवंबर में इसमें शामिल होने की इसमें शामिल ना होने की घोषणा कर दी थी। देश के इस फैसले में अभी तक कोई बदलाव नहीं हुआ है। आरसीईपी में जाने पर भारत के छोटे उद्योग तबाह हो सकते थे। सीधे तौर पर मेक इन इंडिया कार्यक्रम प्रभावित हो सकता था। लोकल सर्विस के सर्वे के सामने आया है कि 100 में से इकहत्तर ग्राहक ने चीन का कोई उत्पाद नहीं खरीदा है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा साहित्य अकादमी के अध्यक्ष कौन है? तो इसका सही आंसर है मुख्यमंत्री मनोहर लाल। तो हरियाणा साहित्य अकादमी के बारे में हम दो बातें आपको बता देते हैं। हरियाणा साहित्य अकादमी का गठन 9 जुलाई 1970 को हुआ था। गठन से लेकर लगभग 38 वर्ष की अल्पावधि में अकादमी द्वारा प्रदेश की साहित्यिक एवं सांस्कृतिक विरासत को समृद्ध करते हुए समकालीन रचनाशीलता को राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने में विशेष भूमिका अदा की है। अकादमी द्वारा प्रदेश के 130 वरिष्ठ साहित्यकारों को सम्मानित किया गया है। विभिन्न वर्गों के अंतर्गत 221 श्रेणी कृतियों को पुरस्कृत किया गया है। अगला सवाल है, बोर्ड निगम, सरकारी कंपनियां, स्थानीय निकायों और विभिन्न आयोगों को किसकी मंजूरी के बगैर सर्विस रूल बनाने की अनुमति नहीं है? तो इसका सही आंसर है मुख्य सचिव। हरियाणा में अपनी मर्जी से सर्विस रूल बना रहे बोर्ड निगमों, सरकारी कंपनियों को अब प्रशासनिक विभाग के जरिए मुख्य सचिव से मंजूरी लेनी होगी। कई बोर्ड निगमों द्वारा अपनी मर्जी के नियम बनाने से सर्विस रूल में कई तरह की विसंगतियां पैदा हो गई हैं, जिसकी वजह से सरकार के पास लगातार शिकायतें पहुंचने के बाद मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने इस मनमानी पर रोक लगा दी है। हमारा अगला क्वेश्चन है, बल्लभगढ़ फरीदाबाद हरियाणा के राजा नाहर सिंह ने अंग्रेजों के खिलाफ कब युद्ध किया था? तो इसका सही आंसर है 1857। कहा जाता है कि युद्ध के बाद अंग्रेजों ने संधि करने के बहाने बुलाकर धोखे से गिरफ्तार करके 9 जनवरी 1858 को दिल्ली चांदनी चौक के लाल कुएं पर फांसी पर लटका दिया था राजा नाहर सिंह नाहर सिंह को। उनकी गौर के लिए राजा ने राष्ट्रीय राजमार्ग के किनारे छतरी और शाही तालाब का निर्माण करवाया था। राजा के बाद यहाँ अंग्रेजी सरकार का शासन हो गया। आज़ादी के बाद राज्य सरकार का कब्जा हो गया, लेकिन इन दोनों स्थलों की उस समय के बाद हालत बहुत झज्जर हो गई थी। सूत्रों के मुताबिक रानी की छतरी में स्वास्थ्य विभाग ने बाल कल्याण स्वास्थ्य केंद्र स्थापित कर दिया। इन ऐतिहासिक स्थलों के जीर्णोद्धार यानी कि मरम्मत करना या पुरानी इमारत का उद्धार करना जो है जीर्णोद्धार के लिए बल्लभगढ़ के विधायक मूलचंद शर्मा ने सरकार से एक करोड़ रुपए मांगे थे। सरकार ने इस योजना को मंजूर कर दिया है और बहुत जल्द इन दोनों जगह की स्थिति बहुत ही अच्छी हो जाएगी और उन्हें बाद में पर्यटन के लिए खोल दिया जाएगा। सवाल है, पेंशन भोगी अपना जीवन प्रमाण पत्र किस महीने में जमा करते हैं? तो इसका सही आंसर है नवंबर।
जिनके घर में पेंशन भोगी होंगे या अर्थात मतलब जिन, जिस घर में भी बड़े बुजुर्ग हो या जिसको भी पेंशन मिलती होगी, उनको पता होगा कि नवंबर के महीने में एक जीवन प्रमाण पत्र देना होता है ताकि पता चल सके कि पेंशन भोगी जिंदा है, उसे अगले साल तक भी पेंशन की ज़रूरत है। नवंबर में पेंशन भोगी को अपना जीवन प्रमाण पत्र देना होता है ताकि अगले साल तक उन्हें पेंशन मिल सके। जिसकी प्रक्रिया को और आसान करने के लिए सरकार ने उमंग ऐप लॉन्च की है, जिसके जरिए पेंशन भोगी ऑनलाइन जीवन प्रमाण पत्र जमा कर सकते हैं। साथ ही डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र के लिए डोर स्टेप सेवा भी शुरू की गई है। पेंशन भोगी की गुजारिश पर डाकिया उनके घर आकर उनसे डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र का सर्जन देगा। बदले में पेंशन भोगी को मामूली सा शुल्क उसे देना होगा। हमारा अगला सवाल है, भारत में एक सींग वाले गैंडे कौन से इलाके में पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर है असम और नेपाल। भारतीय गैंडा, जिसे एक सींग वाला गैंडा भी कहते हैं, विश्व का चौथा सबसे बड़ा जलचर जीव है। आज यह जीव अपने आवासीय क्षेत्र के घट जाने से संकटग्रस्त हो गया है। यह पूर्वोत्तर भारत के असम और नेपाल की तरह के कुछ संरक्षित इलाकों में पाया जाता है, जहां इसकी संख्या हिमालय की तलहटी में नदियों वाले वन क्षेत्रों तक सीमित है। पिछले दस वर्षों में एक सींग वाले 102 गैंडों का शिकार देश भर में हुआ है। गैंडों के लगातार शिकार के देश चर्चा होने के बाद कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में सौ से ज़्यादा वन रेंजर्स की भर्ती हुई, लेकिन फिर भी शिकार हुए। वो अलग बात है कि शिकारियों को इस जुर्म में पकड़ने की बात कही गई है। एक अनुमान के मुताबिक तीन हजार से अधिक भारतीय गैंडे जीवित हैं। हमारा अगला सवाल है, विश्व मत्स्य दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है इक्कीस नवंबर। संपूर्ण विश्व में सभी मछुआरों, किसानों और संबंधित हितधारकों के साथ एकजुटता को प्रदर्शित करने के लिए प्रत्येक वर्ष 21 नवंबर को विश्व मत्स्य दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने की शुरुआत वर्ष 1997 में हुई थी, जब 18 देशों के प्रतिनिधियों ने नई दिल्ली में World Forum of Fish Harvesters and Fish Workers की बैठक में हिस्सा लिया और विश्व मत्स्य मंच का गठन किया गया था, यानी कि वर्ल्ड फिशरीज फोरम।